Hello friends, welcome to back my channel. और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सिक्स फ्लेवर वाला बेल का मिल्क शेक बनाने की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं बेल का मिल्क शेक बनाना। बेल का मिल्क शेक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बेल ली है और एक कटोरी मैंने यहाँ पे मशीन कट मिश्री ली है। मिल्क शेक बनाने के लिए हम सबसे पहले बिल को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए, बिल को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। अब हम बिल का पल्प निकाल लेंगे। एक चम्मच की सहायता से हम बिल का सारा पल्प निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बील का सारा पल्प निकाल लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा चिल्ड वाटर ऐड करेंगे और एक छलनी की सहायता से इसे छान लेंगे। बील का मिल्क शेक बनाने से पहले हमें बील को इसी प्रकार से छान लेना चाहिए, क्योंकि अगर हम बील को छानेंगे नहीं तो इसके जो बीज है वो मिक्सर में ग्राइंड हो जाएँगे और इससे जो सेक बनेगा वो कड़वा हो जाएगा। इसलिए जब भी आप बील का मिल्क शेक बनाएँ तो इसको छान कर ही बनाएँ। ये देखिए, हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। ये देखिए, हमने सारा बिल का पल्प निकाल लिया है छान कर। अब हम इसमें आधा लीटर दूध ऐड करेंगे। दूध हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें थोड़ी सी मिश्री ऐड करेंगे। मैं यहाँ पे मशीन कट मिश्री का यूज कर रही हूँ, इसकी जगह आप शुगर का भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। ये कितना झागदार और गाढ़ा मिल्क शेक बनकर तैयार हुआ है, आप देख सकते हैं। बेल का मिल्क शेक बनकर तैयार है। अब मैं आपको इसे ग्लास में सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बेल का मिल्क शेक बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें फ्लेवर ऐड करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे सिक्स फ्लेवर लिए हैं। एक ग्लास में हम सबसे पहले नारियल पाउडर ऐड करेंगे।
एक गिलास में हम थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे। एक गिलास में हम बारीक कटी हुई रेड चेरी का यूज करेंगे। एक गिलास में हम थोड़ी सी बारीक कटी हुई बादाम का यूज करेंगे। एक गिलास में हम थोड़े से बारीक कटे हुए पिस्ता ऐड करेंगे और एक गिलास में हम थोड़ी सी बारीक पिसी हुई सौंफ का यूज करेंगे। अगर आप सौंफ का फ्लेवर पसंद नहीं करते हैं तो इसकी जगह आप किशमिश का फ्लेवर भी यूज कर सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ठंडा ठंडा बेल का सिक्स फ्लेवर वाला मिल्क शेक बनकर तैयार हो चुका है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसी ही अनेक रेसिपी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.